आज की recipe में हम बनाएंगे cold coffee. ये वाला जो ग्लास है इसको मैंने सिंपली सर्व किया है और इसको वैनिला ice cream के साथ सर्व किया है। Cold coffee बनाना बहुत ही आसान रहता है और कम ingredients में ये बनके तैयार होता है। बस इसका मेजरमेंट अगर हम ठीक ठाक करें, काफ़ी कड़वा भी नहीं लगता और अच्छे से बनके तैयार होता है। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। एक कटोरी में टू टेबलस्पून coffee powder ले लेंगे। मैं यहाँ नॉर्मल coffee पाउडर, जो रेगुलर coffee पाउडर होता है, उसको यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो मार्केट से फ्लेवर वाला coffee पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। टू टेबलस्पून coffee पाउडर में चार से पाँच टेबलस्पून गुनगुना दूध ऐड करेंगे और अच्छी तरीके से इसको मिला देंगे। cold coffee बनाने के लिए ये वाला स्टेप्स बहुत ही ज़रूरी रहता है। इस तरीके से मिलाने से coffee दूध के साथ अच्छे से घुल जाता है। coffee पाउडर को अगर हम ठंडा दूध में डाल दिए तो coffee पाउडर दूध के साथ अच्छे से मिक्स नहीं होगा। एक ब्लेंडर की जार ले लेंगे, उसमें ले लेंगे एक ग्लास फुल फैट मिल्क जो कि ठंडा है। उबाल के पहले से इसको फ्रीज में रखना है, फिर यूज़ करना है cold coffee के लिए। फुल फैट मिल्क यूज़ करने से coffee गाढ़ा भी बनता है, उसमें झाग अच्छे से आता है। वन फोर्थ कप मैंने डाला है शुगर। एक टीस्पून ले लेंगे चॉकलेट पाउडर। ये ड्रिंकिंग चॉकलेट पाउडर है, ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड कर सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। coffee और दूध का मिक्स को भी इसमें डाल देंगे। cold coffee को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसी टाइम आप इसमें एक या दो स्कूप वैनिला ice cream भी ऐड कर सकते हो। अभी हम इसको ब्लेंड करेंगे। सारे ingredients अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है। जब आप इसको ब्लेंडर के जार में ब्लेंड करें, एक साथ ना करें, थोड़ा थोड़ा करके आधा से एक मिनट तक लगातार ब्लेंड करते रहे। थोड़ा ऑन करें और ऑफ करें, इसी प्रोसेस में करना है। सर्विंग के लिए दो ग्लास ले लेंगे। चॉकलेट सिरप से ग्लास को डेकोरेट करेंगे। ये लंबा वाला ग्लास को अंदर से ऊपर तक राउंड शेप में बस डेकोरेट करना है। आप जो शेप में चॉकलेट सिरप डाल दोगे वो फैल के बहुत ही सुंदर दिखेगा और ग्लास के ऊपर से कुछ भी डिजाइन आ जाएगा। मैं यहाँ इस तरीके से राउंड शेप करके ऊपर तक लूँगी। आप देख सकते हैं धीरे धीरे चॉकलेट सिरप नीचे तक फैलता जाएगा और ग्लास में एक अच्छा सा डिजाइन आ जाएगा। एक ग्लास को हमने तो तैयार कर दिए, अभी दूसरा ग्लास को भी डेकोरेट करेंगे। ग्लास भर में इसमें नहीं डालेंगे चॉकलेट सिरप, बस ऊपर की तरफ एक राउंड देना है। इस तरीके से एक राउंड देंगे, जैसे कि नीचे एक एक बूंद चॉकलेट सिरप बहता जाए, उसी तरीके से बीच बीच में थोड़ा थोड़ा ज़्यादा हम ले लेंगे चॉकलेट सिरप।
cold coffee के लिए दूसरा ग्लास भी तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं दोनों ग्लास में अलग अलग डिजाइन दिख रहा है। ग्लास में अभी हम cold coffee को डालेंगे। ब्लेंडर की जार में झाग जो नीचे रह गया है उसको निकाल के ग्लास के ऊपर हम डालेंगे। एक या दो आइस क्यूब्स डालेंगे, ये ऑप्शनल है। छोटा वाला ग्लास में one scoop vanilla ice cream add करेंगे। थोड़ा सा चॉकलेट पाउडर से ग्लास को सजा देंगे। अगर आपके पास चॉकलेट पाउडर अवेलेबल ना हो तो आप इसमें बर्नविटा वगैरह भी डाल सकते हो या इसको स्किप भी कर सकते हो। अभी हमारा cold coffee बनके तैयार है। तो घर में बनाना ये कितना आसान है और कितना कम ingredients में बनके तैयार होता है। ये recipe आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। recipe के बारे में आपके अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरह के बहुत सारे recipes के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंच सके।